बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम traders, I am your fellow trader Ayub Rana and you are watching your own channel Trade Track. आज की वीडियो में हम weekly analysis करेंगे gold, Nasdaq, GBP JPY, GBP USD, euro USD and some other major pairs का, जिसमें मोस्टली हम फॉलो करेंगे GOLD को और उसके साथ साथ यूएस टेन ईयर यील्ड्स और dxy को फॉर कोरिलेशन, क्योंकि मेजर पेयर मेरा GOLD है, मैं मोस्टली GOLD पे ट्रेड करता हूँ तो GOLD पे हमारा ज़्यादा फोकस रहेगा। बाकी जो मेजर पेयर्स होंगे उनके हम ट्रेंड और possible trades in the week जो होंगी वो डिस्कस कर लेंगे। First of all economic calendar देखते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई से शुरू होगा ये वीक और सेकेंड ऑफ जून तक जारी रहेगा। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई ये this is not a trading day, आप इस दिन को अवॉइड करें, ट्रेडिंग ना करें, क्योंकि इसमें स्विस का बैंक बंद है, जापानीज सॉरी पाउंड का यानी कि बरतानिया का बैंक बंद है, ब्रिटेन बैंक, और उसके बाद यूरो का बैंक बंद है और यूएसडी अमेरिकन बैंक भी बंद है। तो कौन सी मार्केट ओपन होगी? सिर्फ एशियन सेशन में आपका जापानीज बैंक ओपन होगा, ऑस्ट्रेलियन बैंक ओपन होगा। एशियन में वैसे भी वोलेटिलिटी नहीं होती, तो उसके बाद आप क्या ट्रेड करेंगे? हो सकता है मोस्टली आपके ब्रोकर्स ओपन हो और मार्केट जिसे कहते हैं ना over the counter OTC trading हो रही होती है वो ओपन हो, लेकिन आपकी मार्केट में वोलेटिलिटी नहीं होगी, स्प्रेड्स काफ़ी हाई होंगे, तो इस दिन को ट्रेडिंग अवॉइड करें, यानी कि Monday no trading day. Next चलते हैं ट्यूसडे थर्टीएथ जून में हम थर्टीएथ जून में हमारे पास जो इंपॉर्टेंट डेटा है उसकी अगर हम बात करें तो यूएसडी का at seven PM consumer confidence का डेटा है, uh, बाकी least important medium impact data है यूरो का। और उसके बाद थर्टी वन जून में अगर सॉरी थर्टी वन मई में अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलियन इंपॉर्टेंट डेटा ऑस्ट्रेलिया का सीपीआई का डेटा है और चाइनीज़ डेटा है, आफ्टर दैट यूरो का भी डेटा है और उसके बाद कैड का भी डेटा है, जीडीपी का, यूएसडी का इंपॉर्टेंट डेटा है जो कि GOLD से रिलेटेड है, जॉब्स जॉब ओपनिंग। तो इन सब डेटाज को हम डेली की वीडियोस में डिटेल से डिस्कस करेंगे। अभी हम आइडिया ले रहे हैं कि नेक्स्ट वीक में किस तरह की वॉलेटिलिटी हो सकती है और क्या डेटा हो सकता है। आफ्टर दैट फर्स्ट जून में अगर हम देखें तो हमारे पास इंपॉर्टेंट डेटा तो ख़ास नहीं है, हाँ इंपॉर्टेंट डेटा है at five fifteen P M A D P non farm employment change है यूएसडी का, and after that at five thirty P M unemployment claims है, ये रिवाइज यू एम कंज्यूमर्स है, you sorry revise non farm productivity and revise unit labour cost है, and after that I S M manufacturing P M I है at seven P M, I S M manufacturing prices है एट सेवन पी एम। तो अच्छा इंपॉर्टेंट वोलेटाइल डे है first June. After that last day of the week second June. Second June बहुत इंपॉर्टेंट दिन है यूएसडी के पेयर्स के लिए और GOLD के लिए, क्योंकि इसमें हमारे पास एनएफपी का डेटा है, एवरेज ऑनली अर्निंग है, नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट चेंज है और अनएम्प्लॉयमेंट रेट है। ये सब जो चीज़ें हैं इसको हम डेली की वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे, अभी के लिए सिर्फ हमने आइडिया लिया है। नेक्स्ट चलते हैं चार्ट्स की तरफ। चार्ट्स की तरफ आने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वो ये कि मैंने क्योंकि सिग्नल सर्विस क्विट कर दी है और मोस्टली मैं मैसेजेस रिसीव करता हूँ फॉर सिग्नल सिग्नल्स एंड और मोस्ट क्वेश्चन ये भी आता है कि मैंने सिग्नल सर्विस क्यों क्विट की। देखिए सिग्नल लेना देना आई थिंक Not bad, कुछ बुरी बात नहीं है इसमें, बट uh, आपको खुद भी साथ में लर्निंग करनी चाहिए। और दूसरी बात, everyone has his own psychology, सबकी अपनी साइकोलॉजी साइकोलॉजी होती है। जब मैं सिग्नल्स प्रोवाइड कर रहा था, I was getting it as a responsibility, और जब रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पे आती है तो आप पे प्रेशर आता है, जब आप प्रेशर आप पे आता है तो आप सही से परफॉर्म नहीं करते। I was not performing well when I was giving signals, तो जिसकी वजह से मेरी अपनी ट्रेडिंग भी थोड़ी डिस्टर्ब हो रही थी। ऑल्दो मेरे analysis अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्ट थे, but I was not getting a good trade, missing my trades. तो इन रीजंस की वजह से मैंने जो है सिग्नल सर्विस को क्विट किया और मैं इतना टाइम भी नहीं दे पा रहा था मार्केट में, क्योंकि सिग्नल सर्विस की वजह से मुझे फुल टाइम यानी कि twelve to fourteen hours market में बैठना पड़ रहा था। फॉर my own trading मैं क्या करता हूँ कि दो घंटे तीन घंटे बैठ गया लंदन सेशन में या अमेरिकन सेशन में एक दो ट्रेड्स ली वो साइड पे, तो उस वजह से फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, ना ही कोई प्रेशर होता है। तो इस वजह से मैंने सिग्नल सर्विस क्विट किया है। बाकी मेरा नंबर WhatsApp गिवन है और मेरी सर्विसेज जो हैं वो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ यूट्यूब पे, and I am sure I will provide everything free. I don't want charge anything. So let's continue the analysis. Analysis में यह है कि ये टेन ईयर यील्ड्स का डेली का चार्ट है। इसमें अगर हम सॉरी मंथली चार्ट है, मंथली चार्ट में यहाँ पे मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि ये मुझे बुलिश फ्लैग बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। मंथली चार्ट में अगर ये ब्रेक होता है तो आप इसको 4.4 या 4.2 की तरफ देख सकते हैं, यानी कि अभी के लिए मंथली चार्ट में बुलिश हो सकता है। मंथली क्लोजिंग है नेक्स्ट वीक में, तो देखेंगे मंथली क्लोजिंग में क्या होता है। वीकली चार्ट में इसको हम देखें तो वीकली चार्ट में ये पॉजिटिव हो चुका है। टेन ईयर यील्ड्स आप देखें यहाँ पे ये स्विंग हाई था, स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ इसका। पहले क्या किया इसने, ये हाई बनाया, उसके बाद ये लोअर हाई बनाया, इसको यहाँ पे ब्रेक किया, उसके बाद इसने यहाँ पे ब्रेक करने के बाद नीचे आया, अपने इन लोज को पिक किया और फिर अगेन ये पॉजिटिव हुआ, यहाँ पे हाई बनाया, इसको शिफ्ट ब्रेक किया, इनके स्ट्रक्चर शिफ्ट किया। अभी के लिए क्या है कि ये जो जिस एरिया में ठहरा है ये इसका रिजेक्शन एरिया है, यानी कि सेलिंग फेयर वैल्यू गैप है, यहाँ से इसको रिजेक्शन मिल सकती है। अगर रिजेक्शन मिलती भी है तो ये क्या होगा, कोई रिवर्सल नहीं होगा, यहाँ से नीचे आता भी है तो आपके पास three point six, three point five five के एरिया में यहाँ पे ये ब्रेकर मौजूद है और उसके साथ साथ यहाँ पे ये फेयर वैल्यू गैप है, bullish fair value gap, recent fair value gap, यहाँ पे स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ है, तो यहाँ से इसकी बाय बन सकती है मजीद। एंड ये go it can go on to four और four point one, four point one two के एरिया तक ये जा सकता है। ये इसका सिनेरियो हो सकता है वीकली चार्ट में। अभी तक ये वीकली चार्ट में जो है पॉजिटिव है, रिट्रेसमेंट आ सकती है, बट डेली चार्ट में इसको हम देख लेते हैं। डेली के चार्ट में देखें तो ये अपने डेली के फेयर वैल्यू गैप पे ठहरा है और एक डोजी कैंडल क्लोज कर चुका है, रिजेक्शन आ चुकी है। रिजेक्शन अगर कंटिन्यू हो जाती है थोड़ी बहुत, मैंने जैसा आपको बताया है कि ये यहाँ पे रिट्रेसमेंट ले सकता है जो कि आपके पास थ्री पॉइंट सिक्स फाइव या सिक्स के एरिया तक आती है। यहाँ पे डेली का भी ये फेयर वैल्यू गैप है थ्री पॉइंट फाइव फाइव के पास, तो यहाँ से अगेन ये अपनी बाय की मूवमेंट को कंटिन्यू कर सकता है टुवर्ड द थ्री पॉइंट नाइन फाइव और फोर के लेवल तक, ठीक है। अभी के लिए पॉजिटिव ही रहेगा, रिट्रेसमेंट एक्सपेक्टेड है।
चलते हैं जी डॉलर इंडेक्स के चार्ट की तरफ। डॉलर इंडेक्स में क्या है कि डाटा तो एनएफपी का इंपॉर्टेंट डेटा है नेक्स्ट वीक में, बट उससे पहले जो एक टॉक चल रही है हमारे पास इसकी रेट हाइक्स की, रेट हाइक्स की, सॉरी रेट हाइक्स नहीं, मैं, मैं भूल गया, आ, हमारे पास यूएस डेट डेट सीलिंग की जो टॉक चल रही है उस पर मैंने एक वीडियो भी अपलोड की है, वो वीडियो मैं एंड पे कार्ड्स में ऐड कर दूंगा, आप देख सकते हैं, फिर मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं अगर आपको डेट सीलिंग के बारे में नॉलेज नहीं है। पहले तो फर्स्ट जून कहा जा रहा था कि इसकी जो है वो डेडलाइन होगी, बट क्योंकि अभी जो ट्रेजरी सेक्रेटरी हैं येलन यूएस के, उन्होंने कहा कि फिफ्थ ऑफ जून तक अभी ये चीज़ मामला जा सकता है, क्योंकि फिफ्थ ऑफ जून तक के लिए शायद उनके पास अभी फंड्स अवेलेबल हैं, दे कैन हैंडल इट। और अगर फिफ्थ ऑफ जून तक कोई मामला इनका डेड डेडलॉक जो है इसमें डेट सीलिंग में ये बरकरार रहता है, ख़त्म नहीं होता, डेट सीलिंग रेज नहीं होता, तो फिर हमें यूएस की इकॉनमी में काउस देखने को मिल सकता है, डॉलर को हमें मार पड़ती देखने को मिल सकती है और यूएस के स्टॉक्स डाउन देखने को मिल सकते हैं अगर तो फिफ्थ ऑफ जून से पहले पहले इनका ये मामला सेटल नहीं होता। बट अगर सेटल हो जाता था तो फिर क्या होगा, फिर मार्केट अपनी रूटीन में चलेगी, डेली का जैसे फंडामेंटल डेटा आता है उन्हीं के मुताबिक मार्केट चलेगी। तो ये चीज़ आपने फिफ्थ ऑफ जून तक इस चीज़ को देखना है कि डेट सीलिंग पे क्या होता है, और कोई भी इस तरह से मेजर कोई न्यूज़ आती है तो आपने उस पर नज़र रखनी है। अच्छा जी, वीकली चार्ट है ये डॉलर इंडेक्स का, यहाँ पे क्या है वीकली चार्ट में अभी तक डॉलर इंडेक्स पॉजिटिव है, बट इस ये जो मूव चली थी इसमें कोई भी आपके पास वो नहीं था, स्विंग हाई नहीं था जिसको कि बी ये ब्रेक करता हुआ हम कहते हैं कि स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ है। अभी यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं फिब लगा के कि कहाँ तक क्या लेवल्स बन रहे हैं वीकली। फिबोनाची के लेवल्स हम लगा के देख लेते हैं, क्योंकि वीकली चार्ट में यहाँ पे मज़ीद कोई लेवल नहीं है तो फिबोनाची को यूज़ करें तो अभी ये zero point seven zero, zero point seven nine इनके one zero four, one zero five तक जा सकता है। वन जीरो फाइव से आपको थोड़ी रिट्रेसमेंट एक्सपेक्टेड हो सकती है वन जीरो फाइव से, बट इसके बाद भी ये पॉजिटिव ही रहेगा और एनएफपी के डेटा पे मज़ीद डिपेंड करेगा। एनएफपी क्योंकि फंडामेंटल जो होता है ना उनको कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, उनको देखना पड़ेगा, उस पर मज़ीद डिपेंड करेगा। बट अभी के लिए ये क्या है कि वन जीरो फाइव तक जाके नीचे रिट्रेसमेंट लेके अगेन ऊपर one zero six and one zero six point five तक मैं इसको देख रहा हूँ यहाँ पे। मज़ीद इसको देखते हैं डेली के चार्ट में। डेली के चार्ट में देखें तो जैसा कि फ्राइडे के एनालिसिस में मैंने आपसे डिस्कस किया था, ये आपका फेयर वैल्यू गैप मैंने आपको मार्क करके दिया, एग्जैक्टली इसको टच किया और यहाँ से ये ऊपर चला गया। अभी के लिए मैं इसको देख रहा हूँ पॉजिटिव, बट ऑन मंडे क्योंकि हॉलीडे है तो मंडे हो सकता है ये यहाँ पे यहीं पे रिंगता रहे थोड़ा बहुत, थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट लेके आप इसको फिर अगेन पॉजिटिव देख सकते हैं टुवर्ड द 104.8 एंड 105, 105.2 जो है ये इंपॉर्टेंट लेवल है, वॉल्यूम इम्बैलेंस है, यहाँ से भी आपको एक रिट्रेसमेंट अच्छी एक्सपेक्टेड होगी। आ, इसका स्विंग लो रिवर्सल लो डेली में देखा जाए तो आपके पास 102.95 है, नाइन वन जीरो टू पॉइंट नाइन फाइव से ऊपर ऊपर ये पॉजिटिव रहेगा, इसके नीचे डेली क्लोजिंग आती है तो फिर इसका स्ट्रक्चर जो है सेल में हो जाएगा, अदरवाइज अभी ये पॉजिटिव है। चार घंटे के चार्ट में भी इसको देख लेते हैं।
चार घंटे के चार्ट में इसने ये रिसेंट बुलिश ऑर्डर ब्लॉक बनाया है। मंडे यानी कि अगर ये इस ऑर्डर ब्लॉक से रिजेक्शन लेता है तो यहाँ से ये आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और फिर इसके बाद यानी कि ये जो एरिया है इसका ऑर्डर ब्लॉक का 104.12 से लेकर 103.97 इस एरिया में आपको यहाँ से इसकी बुलिश मूवमेंट देखने को मिल सकती है और ये ऊपर 104.8 एंड 105 की तरफ मूव कर सकता है। रिवर्सल लो जो है इसका चार घंटे के चार्ट में अभी के लिए 103.85 है। 85 के नीचे कोई भी चार घंटे की कैंडल क्लोज होती है तो आप इसको देखेंगे कि ये यहाँ से मजीद सेल में जा सकता है, क्योंकि ये ऑर्डर ब्लॉक भी ब्रेक कर देगा, फिर फिर ये ऑर्डर ब्लॉक ऐसे ब्रेक कर काम करेगा और फिर आप इसको नीचे 103.2 या 103 की तरफ देखेंगे। बट अभी के लिए बुलिश आप इसको बाय में देखेंगे इस ऑर्डर ब्लॉक से। नेक्स्ट चलते हैं जी GOLD की तरफ। वीकली चार्ट से GOLD को हम देखते हैं। वीकली चार्ट में क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है कि जो लेवल लास्ट थ्री फोर फाइव वीक से इसने होल्ड किया था नाइनटीन सिक्सटी नाइन या नाइनटीन सिक्सटी नाइन का लेवल था, इसको इसने ब्रेक किया ये और वीकली कैंडल 69 के नीचे आपको क्लोजिंग दे चुकी है। अभी के लिए GOLD जो है मजीद बेरिश हो चुका है। एक और इसमें डेवलपमेंट ये हुई है कि वीकली चार्ट में इसका जो स्ट्रक्चर था वो ब्रेक हुआ है, स्ट्रक्चर जो है सेल की तरफ शिफ्ट हो चुका है। ठीक है, ये स्विंग लो मैं मार्क कर देता हूँ, यहाँ पे स्विंग लो था, अब देखें ये जो है स्विंग लो ब्रेक हुआ है 1968 के आसपास ये स्विंग लो है 70 पे। Let me mark it quickly. ठीक है जी, 1968 पे ये स्विंग लो था जो कि ब्रेक हुआ, इस यानी कि इसके नीचे कैंडल क्लोज हुई, तो इसका मतलब क्या है, स्ट्रक्चर जो है सेल में शिफ्ट हो गया। स्ट्रक्चर सेल में शिफ्ट होने से अब मजीद क्या होगा, नेक्स्ट GOLD को अभी हम नेक्स्ट मजीद बेरिश देख सकते हैं, सेल में देख सकते हैं, क्योंकि स्विंग लो क्यों था, यहाँ पे देखें ये लो जो था इसके लेफ्ट और राइट की कैंडल जो है वो ऊपर हैं, यानी कि उनके विक्स जो है इससे ऊपर हैं, स्विंग लो था, स्ट्रक्चर जो है शिफ्ट हुआ है, इस तरह से ये आप इसको कह रहे हैं एम पैटर्न बना है। अब मजीद आप मार्केट को 1970 या फिर 1980 तक रिट्रेसमेंट अगर ये लेती है तो यहाँ से आप मजीद आप दोबारा इसको सेल दे सकते हैं। अब मार्केट है बेरिश, या तो ये रिट्रेसमेंट ले ले सेवेंटी की सेवेंटी सेवेंटी फाइव तक, अदरवाइज ये यहीं से डायरेक्ट भी सेल जा सकती है। लेवल्स क्या होंगे नीचे की तरफ आपके पास जो लेवल्स हैं 1930 से 32 का first level, and after that आप इसको 1900 या फिर 1880 भी देख सकते हैं। ये पूरा एरिया जो है यहाँ पे आपको अच्छी बाइंग मिल सकती है। अगर डेली में कोई स्ट्रक्चर शिफ्ट मिले तो फिर आप इसको यहाँ से बाय देखें फॉर 1980 एंड 2000 के लिए यहाँ से अच्छी बाय निकल सकती है। फिलहाल के लिए बेरिश है, आप इसको 1970 1980 से सेल में देखें। नीचे आपके पास जो लेवल्स निकलेंगे वो आपके पास 1930 32 का लेवल है एंड आफ्टर दैट 1900। डेली के चार्ट में हम इसको देख लेते हैं। डेली के चार्ट में देखें तो अभी के लिए फर्स्ट हर्डल जो है 1958, 1960 का लेवल है। कल भी फ्राइडे के analysis में जैसा कि मैंने आपको बताया कि 1950 से 58 का लेवल आपके लिए सेल का लेवल है और अल्हम्दुलिल्लाह वहीं से परफेक्ट सेलिंग निकली 1940 तक, यानी कि आपको तकरीबन कोई 180 170 पिप्स मिले।
अभी के लिए क्या है कि अभी के लिए जब तक 60 ब्रेक नहीं होता तो आप इसको यहाँ से दोबारा से सेल देख सकते हैं। 60 यहाँ पे अगर आपको पाँच मिनट पंद्रह मिनट का इस लेवल की जगह, इस जगह पे 1960 की जगह पे पाँच मिनट पंद्रह मिनट का स्ट्रक्चर शिफ्ट मिलता है तो यहाँ से इसको सेल देखें। Profit target 1930 and then 1910 की तरफ इसको आप देख सकते हैं। ऊपर की तरफ निकलता है तो वीकली लेवल हमारे पास वही 1970, ये वीकली लाइन है, इसको हम वीक में कर देते हैं, यहाँ से ख़त्म। वीकली लेवल तो निकले हैं 1970 के पास, बट 60 फर्स्ट हर्डल है। 60 जब तक ब्रेक नहीं होता आप इसको 60 के नीचे नीचे मजीद सेल देखेंगे। 60 के ऊपर निकलता है तो फिर आप इसको 70 80 के लेवल्स देखेंगे, बट आई थिंक सो के 60 is not gonna break so easily. Next चलते हैं इसके चार घंटे के चार्ट में, इसको देख लेते हैं ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि छोटे टाइम फ्रेम में क्या चल रहा है। छोटे टाइम फ्रेम में ये कल मैंने आपको बताया था 19 जैसा कि वैसा ही हुआ है 1950 55 के जैसे। अभी के लिए क्या है, चार घंटे का स्विंग हाई जो बना है 1957। स्विंग हाई क्या होता है, लोअर हाई, ये हाई, ये लोअर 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 हाई, स्ट्रक्चर बनता जा रहा है इस तरह से, ठीक है, इसको कहते हैं स्ट्रक्चर। अब ये स्ट्रक्चर बन गया, जब तक ये स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं होता मार्केट को आप सेल में देखेंगे मजीद। अगर तो ये स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाए तो फिर आप इसको बाय में देखेंगे, थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट आ सकती है। तो nineteen fifty seven, fifty seven के नीचे नीचे चार घंटे में अगर ये रहता है तो ये आपको सेल में दिखाई देगा और ये आपको nineteen thirty two and nineteen twenty five की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट अगर नाइनटीन फिफ्टी सेवन के ऊपर चार घंटे की क्लोजिंग आ जाए तो फिर आप इसको थोड़ा ऊपर जाता हुआ देखेंगे और ये आपको 1980 या 75 के जैसे फिर अगेन सेलिंग में देखने को मिल सकता है। तो इस तरह से आप मार्केट को देखेंगे, मजीद हम इसको डेली की वीडियोस में डिटेल से देखेंगे। चलें जी, अब चलते हैं हम अपने मेजर पेयर्स की तरफ। G B P J P Y last week का अगर आपने मेरा analysis देखा है तो मैंने आपको कुछ लेवल्स नोट डाउन करने को कहा था, मैंने कहा नोट डाउन कर लेंगे, इन लेवल्स पे मार्केट जाएगी। अभी के लिए G B P J P Y का लेवल 175 अभी तक अचीव नहीं हुआ, तो मंथली लेवल है, यहाँ से ये 175 इसने जाना है, मंथली जो स्ट्रक्चर है शिफ्ट होने लगा है। 175 नोट डाउन कर लें, 175 तक ये जा सकता है। 175 से पहले पहले आपने कोई इसमें सेलिंग नहीं देखनी। 175 पे आके 177 या 180, ये भी फेयर वैल्यू गैप है, आप देखें यहाँ पे ब्रेकर भी है। तो इन एरियाज में अगर आपको कोई अच्छी रिजेक्शन मिले तो यहाँ से सेल हो सकता है। फिलहाल के लिए जहाँ पे ठहरा है यहाँ से आप इसको सेल में मत देखें। वीकली चार्ट में भी हम इसको देख लेते हैं। वीकली वीकली चार्ट में भी लास्ट वीक मैंने आपको बताया था कि यहाँ से आपने इसके सेल में नहीं फंसना, क्योंकि बहुत से लोग सेल कह रहे थे क्योंकि यहाँ पे डबल टॉप बना था। अब टेक्निकली जो डबल टॉप होता है ये लिक्विडिटी पूल बन जाता है। डबल टॉप पे लोग सेलिंग करना शुरू कर देते हैं और स्टॉप लॉसेस डबल टॉप से ऊपर होते हैं, तो स्मार्ट मनी को मौका मिल जाता है लिक्विडिटी ग्रैब करने का। जो double top, triple top, double bottom, ये जो है लिक्विडिटी पूल्स होते हैं। तो यहाँ पे आप without liquidity grab sell buy मत क्या करें, लिक्विडिटी ग्रैब का वेट क्या करें। अभी लिक्विडिटी ग्रैब हो चुकी है बट क्लोजिंग भी ऊपर ही आई है। लिक्विडिटी ग्रैब उसको कहते हैं जब मार्केट ऊपर जाए, विक्स छोड़े बट क्लोजिंग ना दे। अब क्लोजिंग ऊपर आ चुकी है, इसका क्या मतलब है, लिक्विडिटी ग्रैब नहीं है, ये कंटिन्यूएशन है, मार्केट मजीद ऊपर जाएगी। तो आप वेट कर सकते हैं अभी इस एरिया का 172 या 171 के एरिया का, यहाँ पे मार्केट आपको टेस्ट देती है तो यहाँ से बाइंग करें 175 के लिए, क्योंकि 175 मंथली लेवल है, वहाँ तक मार्केट जा सकती है।
डेली में भी इसको हम देख लेते हैं क्या सिचुएशन है। डेली में जैसा कि मैंने आपको बताया था, देखें अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्टली लेवल की वर्किंग आप चेक करें। मैंने आपको ये लेवल मार्क करके दिया था, मैं तकरीबन कोई दो चार पिप से ये लेवल रहा है। यहाँ पे मैंने आपको कहा था यहाँ से बाइंग कीजिए। लास्ट वीक का ये लेवल लास्ट वीक की वीडियो में मैंने मार्क किया था। यहाँ से आपको मैंने आपका बाइंग की और उसी लेवल पे एग्जैक्टली मार्केट ने टेस्ट किया और यहाँ से बाइंग हुई। तकरीबन कोई आपके पास तीन चार सौ पिप्स की मूव आई। नेक्स्ट वही मैंने आपको बताया 172 या 171, यानी कि ये स्विंग जो ब्रेक वाइज का या यहाँ इन एरियाज में वेट करें, अगर मिलता है तो यहाँ से आपकी बाइंग निकल सकती है, बट सेलिंग में अभी मत इसमें फंसिएगा। नेक्स्ट चलते हैं जी हम यूएस ऑयल की तरफ। ऑयल को वीकली चार्ट में देखें तो क्या है, ऑयल अभी रेंज में है। वीकली चार्ट में मुझे इसमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा। डेली चार्ट में क्या है जी देख लेते हैं। डेली चार्ट में भी रेंज है, बट एक चीज़ है डेली चार्ट में जो कि मैंने अभी बैठे हुए देखा था, वो ये है कि मार्केट ने यहाँ पे आके स्ट्रक्चर शिफ्ट किया, मार्केट सेल हुई, फेयर वैल्यू गैप को टेस्ट किया, मार्केट ने स्ट्रक्चर अगेन यहाँ पे ब्रेक किया, मार्केट सेल हुई। अब ये फेयर वैल्यू गैप में ठहरी है, तो आप इसको बिलो 74.5, 74.5 पे यहाँ पे ये फेयर वैल्यू गैप का हाई है, बिलो 74.5 आप इसको हाई इसको सेल में देख सकते हैं। अगर 74.5 के ऊपर यानी कि 75 के ऊपर कर लें, 75 के ऊपर डेली की क्लोजिंग आती है तो फिर आप इसको बाय में देखेंगे, अदरवाइज ये यहाँ से सेल है और आप इसको 70 एंड 68 की तरफ देख सकते हैं। ये यार इसके बन रहे हैं। ऑयल को वैसे अभी मैं इतना इन फोकस नहीं रख रहा क्योंकि इसमें चॉपी मूव है अभी। नेक्स्ट कौन सा है हमारा पे जी, Nasdaq, what a perfect move. इसको हम मंथली चार्ट में देखते हैं। नोट डाउन किया था कि नहीं लेवल 14,200 लास्ट weekly analysis में मैंने आपका कहा था नोट डाउन कर लें, किसने किया है तो कमेंट लाजमी कीजिएगा। नोट डाउन किया था तो कमेंट कीजिएगा। 14,200 अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। फोर, 14,200 मैंने आपको कहा था ये लेवल आने लगा है, nasdaq की सेलिंग में मत जाइएगा, लोग आपको सेल करा रहे थे। सेलिंग मैंने आपको मना की थी, मैंने कहा था इसमें सेलिंग मत कीजिएगा, बाइंग नहीं करनी तो सेलिंग भी ना करें, करनी है तो बाइंग करें। 200 सर पास हो गया। अब ये मंथली ऑर्डर ब्लॉक में ठहरा है। मंथली ऑर्डर ब्लॉक की प्राइस की बात करें तो 14,223 से लेके आपके पास है जी 14,900, नाइन हंड्रेड सेवनटीन, नाइन ट्वेंटी कर लें, यानी कि सात सौ गए। यहाँ पे अगर आपको कोई स्ट्रक्चर शिफ्ट डेली में चार घंटे में मिलता है तो यहाँ से आपको बहुत अच्छी सेलिंग मिलेगी जो कि आपकी थर्टीन टू हंड्रेड तक चल सकती है। I think so thirteen five hundred या थर्टीन टू हंड्रेड, यानी कि आपको सात आठ सौ पिप की यहाँ से अच्छी ट्रेड मिल सकती है। यहाँ पे अब आपने सेल फाइंड करना है, वो एरिया आपका सेल फाइंड करने का नहीं था। वीकली चार्ट में इसको देखते हैं। वीकली चार्ट में ये वीकली अपने फेयर वैल्यू गैप को रीच करने लगा है। 14,400 से लेकर आपके पास है जी 14,651। तो यहाँ से अगर आपको सेल मिलती है, ये होगी रिट्रेसमेंट सेल, रिवर्सल सेल नहीं होगी, पहले आपको बता दूँ। यहाँ से स्ट्रक्चर शिफ्ट मिलता है तो रिट्रेसमेंट सेल लें। प्रॉफिट टारगेट इसमें आपका कहाँ तक हो सकता है, वही मैंने आपको बताया है thirteen seven, thirteen six and thirteen, maximum thirteen thousand तक। इससे नीचे आप ना देखें इसको।
हाँ डेली में एक और चीज़ मैं आपको बता दिखाना चाहता हूँ, वो ये कि परफेक्शन ऑफ द मेथड, अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैंने आपको लास्ट वीक, आप मेरी वीडियो उठा के देख सकते हैं, लास्ट वीक जिस चीज़ ने देखी है लास्ट वीक कमेंट कीजिएगा। ये लेवल हमने मार्क किया था 13,500 के आसपास, मैंने आपको कहा था बाइंग कीजिए, एग्जैक्टली वहाँ से आप देखें आपकी बाइंग निकली फाइव हंड्रेड से लेके अब ये आप देखें फोर्टीन थ्री, यानी कि तकरीबन आपके पास 800 पिप्स के, यहाँ पे 800 पिप की एक ट्रेड बनी, बहुत ज़बरदस्त ये। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये लिक्विडिटी पूल बन चुका था, ये डबल टॉप्स, वही मैं आपको बात कर रहा हूँ ना, यहाँ पे सब देखे से ये डबल टॉप बन रहा है, रिजेक्शन आ रही है, तो ये डबल टॉप ट्रिपल टॉप जो है ना लिक्विडिटी पूल होते हैं। जब भी ये बनने लगे आपने यहाँ पे वेट करना होता है नीचे आता ताकि आप ये लिक्विडिटी मत बने, इधर you know the liquidity और बिकम द लिक्विडिटी, लिक्विडिटी को पहचाने और लिक्विडिटी ही ग्रैब करवाएं लोगों की, अपनी नहीं। खैर यहाँ से अच्छी लिक्विडिटी ग्रैब हुई और अच्छा आपको आ, एक मिला बाइक की ट्रेड। नेक्स्ट मैंने आपको बताया ऊपर से रिजेक्शन मिलती है तो रिट्रेसमेंट सेल होगी, जो कि आपको यहाँ ये लेवल पड़ा है, यहाँ पे आपका ब्रेकर भी है, यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप भी है, थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड के आसपास आप इसको बाय देख सकते हैं अगेन। बाकी एनएफपी का डेटा भी है, वो भी आपको पता है जो इकोनॉमी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। ये जो स्टॉक्स होते हैं यूएस की इकोनॉमी पे बहुत डिपेंडेंट होते हैं। इकोनॉमी अगर स्ट्रॉन्ग जा रही है तो ये जो है ग्रो करेंगे, इकोनॉमी वीक जा रही है तो ये आपको पता है कि बेरिश जा सकते हैं। तो इस वीक जो इकोनॉमी के लिए डेटा आया है बहुत इंपॉर्टेंट और वो पॉजिटिव आया है यूएस के इकोनॉमी के लिए, तो स्टॉक्स के लिए भी पॉजिटिव। नेक्स्ट हम देखते हैं कौन सा पेयर है जी हमारी लिस्ट में। 500 को मैं करता नहीं हूँ। एक्स है जी, सिल्वर। सिल्वर को वीकली चार्ट से देखते हैं। सिल्वर वीकली चार्ट में अपने फेयर वैल्यू गैप से ऊपर की तरफ जा रहा है और मैंने लास्ट वीक आपको बताया था कि सिल्वर बेरिश है, इसको सेल में देखिएगा। ऑल्दो कि मेरे लेवल तक नहीं आया, मैं इसको 25 या 24 एट से सेल में देख रहा था, बट वहाँ तक नहीं आया। बट इसमें सेलिंग की मूव आई और इस एनालिसिस से आपको फ़ायदा ये हुआ कि आपको बाय के में नहीं फंसाया गया। मैंने आपको बताया था कि इसको बाय में मत देखें। अभी के लिए क्या है इसका स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे ब्रेक हो चुका था ना, यहाँ पे ये देखें स्ट्रक्चर शिफ्ट हो चुका था ये। अभी के लिए ये अपने फेयर वैल्यू गैप से रिट्रेसमेंट ले रहा है। रिट्रेसमेंट लेके ये आपको अगर तो इस फेयर वैल्यू गैप में मिलता है 24.248 या 24.66 के एरिया में यहाँ पे आता हुआ मिलता है, तो यहाँ से इसको अगेन आप सेल देखें, ये भी ऑर्डर ब्लॉक है। अब ऊपर से आपने इसको सेल में देखना है और इसकी सेल अगेन आपके पास 22.5 या 22 तक चल सकती है। वीकली चार्ट में अभी तक ये बेरिश है और डेली चार्ट में इसको हम देखें तो क्या चीज़ है। हाँ, डेली में आप देखें ना, दोनों साइड्स पे आप प्ले कर सकते हैं। इंटरडे का फ़ायदा यही होता है कि आप दोनों साइड्स पे अगर बड़ा ट्रेंड सेल में है तो आप छोटे टाइम फ्रेम में बाय भी निकाल सकते हैं। यहाँ पे ये आपके पास बुलिश ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है, तो 23, 22.8 इस लेवल से आपको बाय मिलती है। मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, मंडे तो नो ट्रेडिंग डे है, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे कहीं भी मिलती है, तो यहाँ से बाइंग करें। आप इसको 23.6, 23.8 तक होल्ड कर सकते हैं ये लेवल्स। फिर आपने ऊपर से इसको सेल देखना है, 23.8 से मिले, 24 से मिले, 24.8 सिक्स से मिले। बेहतर है ट्वेंटी फोर पॉइंट टू से ऊपर ऊपर इस फेयर वैल्यू गैप में मिल जाए तो ये आपकी बहुत अच्छी सेल होगी, जो कि आपको अगेन 22.6 एंड 22.2 या 22 तक चल सकती है। नेक्स्ट देखते हैं जी हमारे पास कौन सा है एक्सएनजी को छोड़े हैं यूरो यूएसडी में। यूरो यूएसडी में क्योंकि यार इतनी इतनी चॉपी मूव है, इसमें मुझे मज़ा नहीं आता ट्रेड करने का। ये देखें ना, क्या ये क्या है? ये zig zag zig zag zig zag इसमें लॉन्ग टर्म ट्रेड्स करें तो फ़ायदा होता है। लॉन्ग टर्म ट्रेड के लिए लेवल्स नीचे गिवन है। एक तो ये है आपके पास वॉल्यूम इम्बैलेंस है 1.06822 से 1.06562 इस वॉल्यूम इम्बैलेंस में मार्केट आती है, यहाँ पे पंद्रह मिनट, बीस, पंद्रह मिनट, पाँच मिनट का स्ट्रक्चर शिफ्ट दे तो यहाँ से बाय करें। आप इसको होल्ड कर सकते हैं वन पॉइंट ज़ीरो एट तक आई थिंक सो मोस्टली इसका ट्रेंड अभी बेरिश है, फिर आप इसको ऊपर से सेल देखेंगे but I am not interested in euro USD GBP USD में भी देखें तो वही चॉपी मूव्स हैं बट यो GBPUSD में भी लास्ट वीक मैंने आपको एक लेवल नोट डाउन कराया था, जिस जिसने किया है कमेंट लाजमी कीजिएगा। मैंने कहा था कि ये जो लेवल है आपका, ये ब्लू लाइन मैंने आपको नोट डाउन कर थी one point two three four hundred five hundred था। ये लेवल आप देखें तो मैंने कहा था यहाँ पे लिक्विडिटी है मार्केट ने लिक्विडिटी ग्रैब करने जाना है और मार्केट ने कर लिया है। अब नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट के लिए ये है कि मार्केट यहाँ से थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट ले सकती है या फिर बट जिस लेवल पे मैं मार्केट का वेट करूँगा फॉर बाइंग अच्छी बाइंग जहाँ से निकलेगी वो होगा one point double two zero four one one point double two zero four one से one point two one seven one point two one seven ठीक है, ये एरिया है आपका। यहाँ पे आपको अगर कोई रिजेक्शन पंद्रह मिनट भी तीस मिनट का स्ट्रक्चर शिफ्ट या पाँच मिनट का स्ट्रक्चर शिफ्ट मिलता है, यहाँ से बाइक करें one point two three five hundred तक के लिए ये लेवल इस तरह से यहाँ से आपकी अच्छी ट्रेड मिल सकती है। लेवल टू लेवल में ट्रेड करता हूँ but G B P S D और यू एस डी में कोई ख़ास इतना अच्छा वो नहीं है, आप कह लें कि मूवमेंट नहीं है, मुझे मज़ा नहीं आता। नेक्स्ट देखते हैं यूएसडी कैड इसको वीकली चार्ट से देखते हैं पहले। वीकली चार्ट में क्या है कि कुछ नहीं है अभी तक इसमें आ, कुछ भी नहीं है। डेली में क्या है जी? डेली में इसमें यह है कि एक तो ये है ना कि यहाँ से इसका स्ट्रक्चर सेल में सेल में शिफ्ट हुआ था, ये देखें। स्ट्रक्चर सेल में शिफ्ट हुआ, यहाँ पे इस फेयर वैल्यू गैप का टेस्ट हुआ, मार्केट नीचे आई। अभी के लिए क्या है, अभी के लिए मार्केट जो है बुलिश हो चुकी है, अपना डेली का स्ट्रक्चर बाय में शिफ्ट कर चुकी है। पहले तो मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक किया, ये डेली का स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ, मार्केट आई अपने लोल से बाय में गई अगेन अगेन मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रक्चर शिफ्ट किया। तो अब के लिए क्या है, अब के लिए आपको यूएसडी कैड अगर one point two three five five one point two three five five से लेकर one point two three sorry one point three five five one point three five five से लेकर one point three five eight fifty के एरिया में मिलता है। यहाँ से आप इसको बाई करें, profit target one point three seven and one point three eight तक भी जा सकता है। आप इसको बाइंग में देखेंगे, सेलिंग आपने देखनी है तो below one point three five selling आप देखें। अभी के लिए आप इसको बाइंग में देखें। यूएसडी जेपीवाई की बात करते हैं। वीकली चार्ट में यूएसडी जेपीवाई बुलिश हो चुका है, वीकली स्ट्रक्चर इसका शिफ्ट हो चुका है, ये स्विंग हाई था वीकली, यहाँ पे इसने ब्रेक किया, स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ। ये आप देखें तो आपका वीकली एक डब्ल्यू पैटर्न भी बना है, तो यहाँ से आपकी बाइंग निकल सकती है।
बाइंग के जो लेवल्स होंगे आपके 137.4 से लेकर 135.8 इस एरिया में आपको मिलता है। चार घंटे, एक घंटे का या तीस मिनट का स्ट्रक्चर शिफ्ट मिलता है। यहाँ से बाय करें, प्रॉफिट टारगेट आपका इसमें 143 एंड 145 तक भी जा सकता है। मज़ीद इसको हम डेली में देख लेते हैं कि क्या सिचुएशन है। डेली में भी तकरीबन वही सेम सिचुएशन है। डेली पे यहाँ पे एक स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ, ये ब्रेकर बना है तो 137 के आसपास 136 के आसपास यहाँ से आपकी बाय बन सकती है, तो इसको आप बाय में देखेंगे। होप सो आपको सब जो पेयर्स हैं इनका analysis अच्छे से समझ आ गया होगा और आप मुझे डेली की वीडियो में फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे मैं डेली की अपडेट और फंडामेंटल और टेक्निकल प्रोवाइड करता हूँ। तो कमेंट करके लाजमी बताइएगा आपको analysis कैसा लगा और या क्या हमें ये दूसरे मेजर पेयर्स ऐड करने चाहिए या नहीं, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है। Is it worth watching or not? After all, thank you for watching and good luck for your trades. अल्लाह हाफिज़।